हेलो साथियों नमस्कार स्वागत करता हूँ मैं सोरा पठेल अपने यूटूब चैनल मिस्टर एस्पी पॉइंट में साथियों आपके लिए बहुत जरूरी है जो लोग इलावाद विशिद्याले से संबंधित और इलावाद विशिद्याले में पढ़ते हैं उनके लिए जरूरी सुचना जो लोग आवेदन कर लिए हैं उनके लिए भी जो लोग ऑनलाइन के संबंध में अप्लीकेशन दिये हैं एक्जाम कराने के लिए उनके लिए भी जरूरी बात बताने आया हूँ और जो लोग नहीं दिये उनके लिए बहुत जरूरी बात बताने माला हूँ तो वीडियो में अंतक बने रहे आपको मैं बहुत जरूरी बाते बता हूँ ज्यादा लंबा वीडियो नहीं देंगे और आप सभी को मैं जरूरी बात इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जो लोग आवेदन नहीं दिये हैं, क्योंकि अभी अभी सूचना यह मिल रही है, कुछ अधिकारियों के दवारा, कुछ लोगों के दवारा, कि exam जो है, online या offline की बीच में बात आ गई है, कि हो सकता है, जिन्हों ने online के लिए, जो छात online के लिए application दिये हैं, उनका online exam करा दिया जाए, और जिन्होंने application नहीं दिया है, उनका offline करा दिया जाए, ऐसी अभी खबर मिल रही है, आपको बता देता हूं, कि जो लोग अभी online application नहीं दिये, पहले तो वे जा के भाग की, अपना online आवेदन दिजिए, यदि वो नहीं हो इलाबाद में, तो वे इस comment box म हमारे इस वीडियो के comment box में अपना comment करें, मैं application नहीं दिया हूं, तो मैं उनको अपना contact, या फिर मैं अपना telegram channel के link दियूँगा, जिसमें वो तुनन comment करें, message करें, मैं उनके contact करके किसी तरीके से, जल्दी जल्दी उनके समस्यां को solve करूंगा, और उनका आवेदन दिलव हैं, गाउं चले गए हैं, तो उनका भी साती को इलहाबाद में होगा, तो वो लोग क्या काम करें, सीधा से अपने सातियों के साथ किसी के पास अपना receipt ID card भेज करके आवेदन दिलवा दें, और जो लोग दिये हैं, उनके लिए तो अच्छी बात है कि वो दे दिये हैं, औ इतने लोग दियें, मेरे एक दिने से क्या हो जाएगा, वो लोग भी सुन लें, आप से मैं कहता हूँ, आप लोग आवेदन कर दीजिए, यह ओनलाइन एक्जाम सभी का हुआ, तो बहुत बेहतर बात है, जो कि छात्रों की मांग रही है, और आपको बता देता हूँ, कि ज इतना जादा संख्याम अप्लिकेशन दिये जा रहे है, कि छात्रों का अब दिखा एक ता, अब तक छात्र जमीन पर आके पूरे छात्र नहीं आए, जो कि इतने दिन से हम लोगों का प्रोटेस्ट चल रहा था, उनलाइन एक्जाम के लेकर, बहुत सारे छात्रों उस प्रोटेस्ट नहीं सामिल होते थे, लेकिन अब सभी छात्र आवेदन के लिए इतनी बड़ी कतार में जुड़ गये हैं, कि लगातार आवेदन कर रहे है पिछले जैसे तीन दिन बाद बता दू, साथ, हजार, आट, हजार फॉर्म तो CMP डिगरी कॉलेज में पड़े थे, सोचे वो भी सेकंड यर, थार्ड यर के स्टूडेंट, इतनी ज्यादा संख्य में स्टूडेंट्स लगातार फॉर्म अपलाई कर रहे हैं, और मैं बता जो लोग अनलाइन अपलिकेशन दिया हैं, पहली नंबर वो अनलाइन मानने आपका होगा नहीं, ऐसा सुनने में आ रहा है, कि आप एक काम करिए, अपना फिर रिसीव प्रिया, फिर आईडी कार्ड किसी एक साथ भेजे, जैसा मैंने बताया कि आप अपना अपलिकेशन ज पुद दीजिये, अभी समय है, आज आप लोग जो लोग ना दिये हो, जो सोच रहे हो कि मेरे भी कुछ साथी थी, मैंने उसको कली अभी फार्म दिलवाया हूँ, वो लोग बोले कि यार सब लोग दे रहे हैं, मैं क्या दूँ, मतलब मेरे देने इस क्या हो जाएगा, ऐसी सभी करेने लगेंगे, तो अगर सव सव लड़के किये के कॉलेज से, तो दस कॉलेज अफिलीटेंट में आ गए तो एकजाल लड़के ऐसे ही हो गए, तो इसी लिए आप से कहता हूँ, आप सभी लोग जुन्ना दिये हो, जो सोच रहे हो कि देने के लिए, आज मार्च को जल्दी से आप इंदन दे दीजिए, अप्लिकेशन फीज रिसिप्ट लगा दीजिए, जो लिखी है उसका टू कॉपी रख लीजिए अपने पास, और कह रहे हैं कुछ लोग को लगतार यह सवारा रहा है कि जो हम लोग अप्लिकेशन दे रहे हैं, उसका मतलर हमको नहीं दिया जा रहा है, उनके लिए मैं बता देता हूँ, पहले नमबर तो सभी लोग अप्लिकेशन लिकर फोटो तो जरूर ठीचे रहते हैं, नॉर्मल बात हो गई है, चलिए और रिसीविंग आपकी मिल गई, लेकिन आप लोग काम करिए कि जो अप्लिकेशन लिखियो लिए और इस डीची में हर एक कॉलेज में पहले दिन इस डीची में 2-3,000 फ़र्म पड़े थे, पहले दिन, सीमप में 4,000 फ़र्म पड़े थे, आप जरा सोचिए, 4,000 फ़र्म एक दिन में अनलाइन के लिए, और अब तक नहीं वी सिद्द्याला सोच रहा था कि छात्र, यही कुछ छोटे, मतलब कुछ ही छात्र हैं, जो कि छुट पुट छात्र हैं, यहां पे ऑनलाइन अपली के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लेकिन अब लिए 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 वाद वी सिद्द्याला की अकल ठीकाने आ गई है, कि छात्र जो हैं कितने ज्यादा संख्या में उनलाइन के लिए मान कर रहे हैं, तो इसलिए साथियों कहता हूँ, जो आपके साथी अभी ना दिया हैं, और जो गाओं गया हैं, उनका आप खुद अपली के सन लिए इससे आपको कुछ नहीं जाने वाला है, दो चार रुपए का टू कापी करवाना पड़ेगा, बस उस बेला एक और कड़ी हम लोगों सामें रख दी, हम लोगों ने उसको भी स्विकारा, जितने चार स्विकारें लेकिन देखा जाए कि हमारे बड़े भाई लोग इस वक्त गलत आरोग के चक्कण में जेल में चले गए हैं, आप लोग जानते ही हैं, उनके उपर सरसर गलत और संगीन धराएं लगाई गई हैं, जो कि बिलकुल गलत है, ऐसे किसी आपको क्या ही बताओ कि विस्द्यले प्रसासन किस लिए ऐसे अपने चात्रों के साथ कर रहा है, और चात्र हमेशा ही लगाता है, इस बात को लेकर के चल रहे हैं थे कि हाँ आनलाइन एक्जाम करेंगे लेकिन अहिंसा तरीके से हिंसा नहीं करना है, हमेशा चात्र नेतल लगों को सतर कर रहे हैं चात्राओं को आप सभी सांती पूर्वक धरना देजिए, लेकिन उसी का फायदा विस्द्यले प्रसासन हम जैसे जो चात्र हैं उनको अरेश्ट करवा दिया, पुलिस प्रसासन क सफल बनाना है, इसके लिए आपको क्या करना होगा, जो लोग आवेधन नहीं दिया देजिए, विस्द्यले प्रसासन को सोचे हिमत आप दस्तारीक के जो आपकी मीटिंग होगी, इस आवेधन को देखा जाएगा, कितनी संख्या में चात्राओं कि जो माग है, हो सकता है, हभिरेन मोड भी हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे चात्र जो है, अच्छे घर से आते हैं, जिनके पास सारी सुभधाय उपलब्ती, कोचिंग बचिंग की है, वो साथर सिर्प आफ लाइन देना कि बात करते हैं, और वो भी आपको बता देए, एक परसेंट चात रहोंगे, एक भी परसेंट की बात मैं नहीं करूंगा, बहुत लोग तो अपलिकेशन ऑनलाइन के दिए दे रहे हैं, और क्लास में सब के सामने कहेंगे, मुझे आफ लाइन देना है, और आवेदन ऑनलाइन दे देते हैं, और दीजिए भी, क्योंकि आप ख आइब्रिड मोड भी एक्जाम हो सकता है, तो इस बजए वीडियो में बने हो लाज तक तो आप वीडियो को लाइक करके जाएगा, वीडियो अच्छा लगाओ तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को ज्यादा ज्यादा सेर करें, आपका साथी इलावाद इस आप सभी से वीडिया लेता हूं, वीडियो दखने लिए बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आबहाद